संजू सैमसन की वापसी के रास्ते खुले पहले वंडे में हुआ कुछ ऐसा राहूले की कीपिंग नमस्कार भारत मनाम आस्ट्रेलिया पहले वंडे मैच में तो भारत दर्विकेट से हार गया लेकि न्यूजिलेंड दौरे से बाहर किये गए संजू सैमसन की वापसी के रास्ते खुलते वे नजर आर रहे हैं क्योंकि आस्ट्रेलिया के साथ खेले गए पहले वंडे मैच में रिश्य पंद को चोड लगी है जिसके चलते वे विकेट कीपिंग करने के लिए मैदान पर नहीं उत्रे उनकी जगा किया राहूले विकेट की जिम्मेदारी को निभाया भार्टे टीम ने पहले बल्लेवाजी करते रोस्ट्रेले के लिए सामने 255 रनों का लक्ष रखा लेकिन जब टीम फिल्डिंग करने के लिए मैदान पर आई तो पंत की जगा राहूल के हातों में दुस्ताने थे पंत जब बल्लेवाजी कर रहे थे तो उस समय उन्हें चोट लग गई रही शब पंत की चोट की बात बी सी सी आई ने ट्वीटर करके बताई हाले की पंत अब ठीक है लेकिन उनकी इस चोट के बाद वे मैच खेलने के दूसरे वंडे उतर पाएंगे की नहीं ये कहना अभ पंत की मुश्किला बतादे बल्लेवाजी के दूरान केन रिचर्सन की गेन पंत हैलमेट से जाकर भी टकराई दोस्तों ये देखने वाली बात होगी पंत की चोट कितनी घंबीर है